I U C T C method से आप अपना वीडियो वायरल बना सकते हैं और ब्रेकिंग न्यूज़ से भी। Fast cheap and viral book summary in Hindi. Aashish Chopra एक award winning viral video marketer है, जिनकी मार्केटिंग वीडियोस पे मिलियंस ऑफ शेयर है। इनकी वीडियोस ने 350 मिलियंस व्यूज क्रॉस कर लिए हैं और इनकी एक फेसबुक पोस्ट एशिया की सबसे ज़्यादा शेयर होने वाली पोस्ट है। सिर्फ एक हफ्ते में 40 मिलियंस व्यूज। ये बताता है कि ये कितने अच्छे वीडियो मार्केटर हैं। ये एक VIRAL VIDEO मार्केटिंग एक्सपर्ट हैं और फॉर्ब्स में भी फीचर्ड हुए हैं। ये लिक्सीगो के कंटेंट मार्केटिंग हेड हैं। आज हम इस वीडियो में Aashish Chopra की fast cheap and viral book में दिए गए बेस्ट प्रैक्टिसेस को जानेंगे। Secret number one, make it share worthy. पाँच साल पहले जो क्वेश्चन मैंने अपने आप से पूछा था जब मेरी पहली वीडियो वायरल हुई थी, वो था, अगर मैं VIRAL VIDEO बनाना चाहता हूं तो मुझे किस चीज़ पे फोकस करना चाहिए। वीडियो का क्रिएटर वीडियो को वायरल नहीं करता, इंक्रीमेंटल वीडियो शेयरिंग वीडियो को वायरल करती है। मतलब क्रिएटर नहीं, लोग वीडियोस को वायरल बनाते हैं अगर वीडियो शेयर वर्दी है तो। अब शेयर वर्दीनेस कंटेंट को देखने का नया तरीका है। शेयर वर्दी कंटेंट बना के आप VIRAL VIDEO की रेस जीत सकते हैं। अगर आपका कंटेंट शेयर वर्दी नहीं है तो आप VIRAL VIDEO बनाने का सपना देखकर अपना समय बर्बाद कर रहे हैं। ये बात मैं अपने एक्सपीरियंस जो मैंने सीखा और नंबर्स ऑफ एक्सपेरिमेंट करने के बाद कर रहा हूँ, जिसे करने के बाद मेरी वीडियोस पे 350 मिलियन से भी ज़्यादा व्यूज़ आए हैं। शेयर वर्दी कंटेंट बनाने के बाद आपकी बहुत सारी मनी कंटेंट प्रमोशन में सेव हो जाती है, क्योंकि इस प्रकार का कंटेंट बना के आप ये इंश्योर करते हैं कि आपका कंटेंट ऑडियंस तक ऑर्गेनिकली पहुंचेगा। आखिर कोई क्यों शेयर करेगा? ये क्वेश्चन मैं अपनी हर मीटिंग में पूछता हूँ, फिर चाहे वो स्टार्टअप रिलेटेड हो, बिग ब्रांड्स के साथ हो या अपने पिताजी के साथ जो कि लिंक्डइन पर वीडियोस बनाना स्टार्ट करना चाहते हैं। Get over yourself. As brands और मार्केटर्स हम अपने बारे में सोचते हैं, हमारा प्रोडक्ट, हमारी सर्विस। हमें अपने बारे में नहीं सोचना चाहिए, हमें लोगों के पेन को सॉल्व करने के बारे में सोचना चाहिए। मुझे याद है कि मैंने रिसेंटली बिग बैंग की एक पोस्ट देखी थी जहां पे वे अपने यूजर से पूछ रहे थे उन्हें बैंक की सर्विस की कौन सी चीज़ सबसे अच्छी लगी है। A credit card, B debit card, C loans या डी ऑफर्स। आप सोच रहे होंगे कि क्या कोई दोपहर के तीन बजे फेसबुक बिग बैंग की इस पोस्ट का इंतजार कर रहा होगा? बिल्कुल नहीं। ये कभी ये कभी आपके बारे में नहीं है। ये इस बारे में है कि आप कितने लोगों को सर्व कर सकते हो और कितनों की हेल्प कर सकते हो। How to pick share worthy topics. मेरे लिए एक सही टॉपिक चुनने का एक प्रोसेस है, ना कि सिर्फ रैंडम क्रिएटिव आइडिया। हमें एक मेथड की ज़रूरत है जिससे हम क्रिएटिव कोड को क्रैक कर पाए, जो कि एक VIRAL VIDEO बनाए और ना कि बस ये होप करते रहे कि हर बार लकी रहे। आपको लोगों का पेन पॉइंट समझना चाहिए और उसको सॉल्व करना है। Let's see what is I U C T C.
ये आई you C T C क्या है? ये फिल्टर है जिस पे से हर आइडिया को गुजरना पड़ता है, जिससे हम एक ऐसा आइडिया ला पाए जो कि शेयर वर्दी हो। I U C T C is abbreviation where I is for inspirational content, U is for useful, C is for celebrating their life, T is for topical content and C is for changing the world. Example for inspirational content. मेरा एक दोस्त जिसका एक स्टार्टअप है जो कार्स को खरीदने और बेचने पर डील करता है, उसने दुनिया की फैंसी कार्स और बाइक्स पर कंटेंट क्रिएट करना स्टार्ट किया है। मैं उससे एक इवेंट में मिला था जहां उसने ये डिस्कवर किया कि वो मोस्ट लेविश वीडियोस को फास्ट मूविंग वीडियोस में शोकेस कर सकता है। ऐसे ही एक अकाउंटिंग फर्म है जिसे मैं जानता हूं, जिसे हिस्ट्री के बिगेस्ट मर्जर्स के ऊपर कंटेंट बनाने का आइडिया आया। Example of useful content, U for useful content, ये मेरा फेवरेट टाइप है कंटेंट का। Coolest travel hacks, coolest travel hacks video 2014 की सबसे ज़्यादा शेयर होने वाली ब्रांडेड फेसबुक पोस्ट बन गई। इस वीडियो में बैग्स को ट्रैवलिंग के समय पैक करने के इफेक्टिव वेज के बारे में बताया गया था। इस मोमेंटम को देखते हुए हमने एक और वीडियो बनाई जो कि होटल्स हैक्स के बारे में थी एंड इस वीडियो ने 30 मिलियन व्यूज को क्रॉस किया एंड ये वीडियो कहीं फेसबुक और यूट्यूब चैनल्स द्वारा कॉपी भी करी गई थी। हमने कुछ हिंदी वीडियोस भी बनाई जैसे ट्रेन जुगाड़, जिसने मिलियंस ऑफ व्यूज को हिट करे और हजारों बार शेयर भी करी गई। अगर आपने बहुत सारी life hack videos, useless inventions के वीडियोस और उन हैक्स वीडियोस को देखा है जो हर छोटी चीज़ के बारे में है, तो आप इन छोटे-छोटे हैक्स आइडिया से समझ सकते हैं कि आखिर कैसे ये हैक्स यूजर के पेन पॉइंट को सॉल्व करते हैं और जल्दी ही आपके पास अपनी हैक्स वीडियोस के लिए अच्छे आइडियाज होंगे। अगर आप उनकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकते तो एटलीस्ट उनकी प्रॉब्लम्स को रिलेटेबल कंटेंट द्वारा सेलिब्रेट करिए। T for topical content. Topical content एक इंटरेस्टिंग कैटेगरी है। एक तरफ तो ये आपको मैसिव बूस्ट दे सकता है और आपके कंटेंट आग की तरह फैल सकते हैं, लेकिन दूसरी ही तरफ इसकी सेल्फ लाइफ छोटी होती है। न्यूज़ जैकिंग टॉपिकल कंटेंट के लिए एक फैंसी वर्ड है जिसका मतलब अपने ब्रांड डीएनए को ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ अलाइन करके जल्दी से जल्दी कंटेंट क्रिएट करना और ट्रेंडिंग स्टोरी के माध्यम से मैसिव पब्लिक इंटरेस्ट तक पहुंचाना। News jacking is equals to breaking news plus your brand DNA. ये कंटेंट की वो कैटेगरी है जिसमें इतना पोटेंशियल है कि अगर आप सही तरीके से इसे करें तो आपका कंटेंट रियली बहुत ग्रो होगा। ब्रेकिंग न्यूज़ स्टोरी या एक ग्लोबल ट्रेंड एक तेज बह रही नदी के समान है और जब आपका कंटेंट नदी की लहरों के साथ अलाइन होगा तो आपका कंटेंट उतनी दूर तक जाएगा जितनी दूर जाने की आप कल्पना भी नहीं कर सकते। अगर आप किसी मार्केटर से ऑडियंस तक रीच करने का फास्टेस्ट वे पूछें तो आंसर हमेशा ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट होगा। आप फेसबुक या गूगल को पे करते हैं और बदले में ये आपकी एड्स को अपने यूजर्स को दिखाते हैं, जिससे आपकी वेबसाइट या ऐप पे ट्रैफिक आते हैं।
लेकिन टॉपिकल कंटेंट के पास ज़्यादा ऑडियंस तक रीच करने की पावर है और सिर्फ यही एक कैटेगरी है जो ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट को बीट कर सकती है और आपकी ब्रांडिंग कर सकती है बिना किसी एडवर्टीजमेंट खर्चे के। फॉर एग्जाम्पल, लिक्सिगो में topical content, ideas, breaking news, story और ट्रैवल के इंटरसेक्शन से आते हैं। जब ट्रंप ने अमेरिकन इलेक्शंस जीते थे तब हमने एक छोटी सी वीडियो बनाई जिसमें हमने एक आदमी को यूएस से कनाडा भागते हुए दिखाया था और इस वीडियो पे कुछ ही घंटों में 300 के व्यूज आ गए थे। इस छोटी सी वीडियो ने हजारों लोगों को अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करने का मौका दिया। C for change the world. मुझे विश्वास है कि जब आप एक ऐसा कंटेंट बनाएंगे जो इस वर्ल्ड को एक बेटर प्लेस बनाएगा, जिन लोगों के अंदर छोटी सी आशा है उन्हें वो पंख देगी जिससे वो इस चेंज का हिस्सा बन पाए। जब हम कुछ ऑथेंटिक करते हैं तो वो एक छोटे रेवोल्यूशन को बड़ा बना सकता है। जो सबसे पहली वीडियो गुड़गांव टोल सपोर्ट के ऊपर मैंने बनाई थी वो इस कैटेगरी से थी। ये एक अटेम्प्ट था दुनिया को हैप्पियर प्लेस बनाने का, भले ही ये एक छोटा अटेम्प्ट था। जब आप बदलाव लाने वाले काम करते हैं और फिर अपने ब्रांड डीएनए को इससे जोड़ते हैं तो आप एक ऐसा कंटेंट बनाते हैं जो लोगों के दिल के करीब होता है और तब ये कंटेंट लोगों के साथ अलाइन होने की पॉसिबिलिटीज को बहुत बढ़ा देता है। एक्सपेरिमेंट्स इन वीडियो फॉर्मेट। यहाँ मैं आपको कुछ वीडियोस फॉर्मेट्स के बारे में बताना चाहता हूँ जिसके साथ आपको ज़रूर एक्सपेरिमेंट करना चाहिए। मैंने लाइव स्ट्रीमिंग की पॉपुलैरिटी को तब रियलाइज़ किया जब मेरी वीडियो फेसबुक पे पहुंची। 360 degree videos, try some 360 videos in your video. Augmented reality and virtual reality. Augmented reality और वर्चुअल रियलिटी लगातार दो साल से मार्केटिंग ट्रेंड रहा है और वो भी ए आर एंड we are बिना ज़्यादा प्रोग्रेस हुए। एक कारण ये भी हो सकता है कि ये उतनी तेज़ी से यूज़र एक्सपीरियंस नहीं पकड़ पा रहा है जितनी तेज़ी से नई टेक्नोलॉजी कर पा रही है। Augmented reality real world environment का एक इंटरेक्टिव एक्सपीरियंस है जहां पे रियल वर्ल्ड के ऑब्जेक्ट ऑगमेंटेड किए जाते हैं कंप्यूटर जनरेटेड इंफॉर्मेशन यूज करके। तो ये कुछ वीडियोस फॉर्मेट है जिन्हें आपको अपनी वीडियोस को मार्केट करने के लिए यूज करना चाहिए। Bonus tip, do unusual things in video. कुछ नया क्रिएटिव आइडियाज ढूंढो जो कोई भी आज तक नहीं किया। तो फ्रेंड्स, ये थी fast cheap and viral book की समरी। मुझे आशा है कि आप इस वीडियो से ज़रूर कुछ नया सीखे होंगे। आपको इस बुक की सबसे अच्छी बात क्या लगी, और अगर आपकी भी कोई वीडियो वायरल हुई है तो हमें अपनी स्ट्रेटेजीज कमेंट करके बताएं। अपनी वीडियो मार्केटिंग कम्युनिटी में इस वीडियो को शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपसे कोई वीडियो मिस ना हो, क्योंकि हमारी हर वीडियो आपको हेल्प करेगी फाइनेंशियली ग्रो करने में। धन्यवाद।